महादेव, ओम नमः शिवाय। आप सभी का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज आपको एक बहुत ही विशेष मंत्र बता रहे हैं pretsiddhi का। शायद आपने आज से पहले ये मंत्र कहीं भी ना सुना होगा, ना ही कहीं पे देखा होगा। ये बहुत प्राचीन मंत्र है और ये सिद्ध स्वयं सिद्ध मंत्र है, साबर मंत्र है। इस मंत्र को आपको अलग से कोई भी सिद्धि करने की ज़रूरत नहीं है, आपका सीधा ही इस प्रयोग में इस मंत्र को ले सकते हैं। लेकिन ये प्रयोग में वही इंसान ले जिन्होंने पहले साधनाएं, शिव साधनाएं, माँ काली साधना या और कोई साधनाएं की हुई हैं और वो बिल्कुल डर खौफ से अनजाने हैं, यानी उनको कोई भी डर भय वगैरह नहीं लगता है और उन्होंने पहले भी कई ऐसी शक्तियों का सामना कर रखा है और उन्हें pretsiddhi करनी है, तो वो लोग इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। बाकी आप नए साधक हैं और इस मंत्र का प्रयोग करते हैं और किसी भी प्रकार की कोई जनहानि, किसी प्रकार की कोई घटना होती है तो वो स्वयं उसका जिम्मेदार होगा, इसका कोई भी जिम्मेदार नहीं होगा। ये आपको पहले बता देते हैं, क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल मंत्र है और इसका प्रयोग एक बार में ही सिद्ध हो जाता है, एक बार में ही प्रेत है वो सामने आ जाता है। और ये पहले ही बता दिया कि ये स्वयं सिद्ध मंत्र है, इसका केवल आपको प्रयोग करना है और आप प्रयोग करते ही वो शक्ति हैं सामने आ जाती हैं। आप इसको सोच समझ कर ही कीजिएगा। तो सुन लीजिएगा इनके बारे में पूरा ही। आपको क्या करना है कि अगर प्रेत सिद्ध होती है तो पहले तो ये बता देते हैं कि क्या कार्य करते हैं। प्रेत सिद्ध होने पर आपको जो कार्य चाहिए वो कर देते हैं। किसी का भी मारण करना है, किसी को वश में करना है, किसी का उच्चाटन करना है, या आपके कोई धन की प्रॉब्लम है तो वो समाधान कर देगा। आपके रास्ते में कोई ऐसा कोई भी पदाधिकारी या कोई भी अड़चन कर रहा है तो उसको वहाँ से हटा देगा या मार देगा। ऐसे सारे ही कार्य कर सकता है। यानी एक बार आपको pretsiddhi हो जाती है तो आप किसी दूसरी साधना में पड़ेंगे भी नहीं मेरे हिसाब से। बहुत ही ये पावरफुल साधना है। आपको एक मैं बात बता देता हूँ कि जो अघोरी लोग होते हैं उनके पास में प्रेत सिद्धियाँ ही होती है। जो वो आपको करतब दिखाते हैं या उनका जो पावर होता है वो pretsiddhi का ही होता है। उसके अलावा उनके पास में कोई भी विशेष नहीं होता है। बाकी तो वो शिव साधना करते हैं जो स्वयं की सुरक्षा के लिए, लेकिन वो कार्य जो करवाते हैं वो pretsiddhi के द्वारा ही करवाते हैं।
और उन्हीं अघोर मंत्रों में से ये जो शाबर मंत्र आपको दे रहे हैं ये सिद्ध मंत्र हैं, इसलिए आपको ध्यान से करना है। सुन लीजिएगा, आप किसी भी कृष्ण पक्ष में, यानी कृष्ण पक्ष होना चाहिए, अंधेरी रात होनी चाहिए, उसमें आपको हो सके तो शनिवार का दिन देखिएगा। और शनिवार का दिन अंधेरा पक्ष यानी कृष्ण पक्ष और रात्रि का समय, आप अपने गांव, घर या शहर से काफ़ी दूर एकांत में चले जाएं और वहाँ पे आप पहले से ही रात में आपको कोई नई जगह नहीं मिलेगी, इसलिए आपको एक दो दिन पहले भटक के वो साधना के लिए स्थान ऐसा आपको पता करना पड़ेगा कि यहाँ पर रात्रिकालीन में कोई भी आपको डिस्टर्ब ना करे, किसी प्रकार की आपको कोई समस्या ना हो। तो ऐसा आपको पहले से ही बंदोबस्त करना पड़ेगा, फिर आपको ये शनिवार के दिन करेंगे तो बेहतर रहेगा। तो ये आप पहले कर दीजिएगा क्योंकि इसमें बहुत खतरा है। आप ये साधना छोड़ देंगे या बीच में उठ के अपने घेरे से बाहर जाएंगे तो भी आप मुश्किल में पड़ जाएंगे, या आपके किसी भी तरीके से वहाँ ऐसी जगह होनी चाहिए कि लोग ना आते हो। बाकी प्रेत है वो किसी के भी रूप में आ सकता है। प्रेत किसी भी इंसान का रूप धारण करके आपको वहाँ से उठाने के लिए आपकी तरफ आएगा, आपको कुछ कहेगा, वो उसका छल कपट होगा, ये समझ लीजिएगा। ये काली शक्तियाँ होती है, बहुत ज़्यादा छल कपट करती हैं, डरावनी करती हैं। आपको ऐसे ऐसे दृश्य दिखाई देंगे, आप बैठे तो उस जगह, लेकिन आप ऐसी जगह, आपके अचानक आपके दिमाग में ऐसा चलेगा कि आप ऐसी जगह में घूम रहे हैं जहाँ पे लाशों का ढेर है, शमशान है, कोई आग जल रही है कोई, और जब आप आंखें खोलेंगे तो कि यार मैं तो यहाँ पे बैठा था, ये कहाँ से दिखा। ऐसे भयभीत होते हैं ऐसी साधनाओं में। ये मेरे स्वयं के अनुभव है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए आप बहुत ही ध्यानपूर्वक इस साधना को कीजिएगा। शनिवार की रात्रि में जाना है, बबूल का वृक्ष है या कोई भी एकांत जगह है, कोई ऐसा कोई गड्ढा वगैरह है तो उसमें भी बैठ सकते हैं। ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको बबूल का वृक्ष ही मिले, लेकिन एकांत होना चाहिए, बहुत बस्ती से दूर होना चाहिए, और कोई ऐसा रेतीला टीला वगैरह है तो और भी बेहतर है, ठीक है। और वहाँ पर आपको ले जाना है सामग्री, एक तो काले उदड़ और एक काले तिल, इन दोनों को मिलाना है। और आपको कहीं से आम की लकड़ी मिलती है तो आम की लकड़ी ज़रूर ले जाइएगा। उसके साथ में फिर आप दूसरा और भी मिला सकते हैं, ऐसी कोई नहीं है, लेकिन आम थोड़ा बहुत आम की लकड़ी मिल जाती है उसमें जलाने के लिए तो बेहतर रहेगा। आपको वहाँ पे हवन कुंड करना है, सामान्य सा कुंड करने की ज़रूरत नहीं है, आप जैसे अग्नि जलाते हो सामान्य तौर पर अग्नि जलाइएगा और उसमें उस अग्नि पर काले तिल और उधड़ होते हैं, उनका मिक्स आपको मिश्रण है, हवन करना है। ये मंत्र आपको बता रहे हैं, इस मंत्र का आपको जप भी करना है।
और उस जप के साथ साथ में आपको हवन भी करना है। मान लीजिए आप पहले जप करें तो बेहतर है, अगर जप ना करें और डायरेक्ट जप के साथ में हवन शुरुआत करें तो एक माला कम से कम पहले कर दीजिएगा, उसके बाद में आप हवन शुरू कर दीजिएगा। जब तक बैठते हैं 2-2 5-5 10-10 दाने आप अपने हाथ से डालते रहिएगा, यानी आप किलो भर वो लेके जाइएगा और आधा किलो तिल वगैरह लेके जाइएगा, दोनों मिला के बहुत सारी सामग्री हो जाएगी। आप 2-3 घंटे तक आराम से बैठ सकते हैं वहाँ पे, और 2-3 घंटे में इनका आगमन आराम से हो जाता है, सिद्धि हो जाती है। और आपकी सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि आपकी जो स्वयं की बैकग्राउंड शक्ति है, इष्ट प्रबल है, वो बहुत उत्तम तरीके से होना चाहिए, यानी उच्च कोटि का होना चाहिए। नहीं तो आपको ये डराएंगे, धमकाएंगे और हो सकता है कि उठा के फेंक भी दें और हो सकता है आपको मार से मार भी दें, क्योंकि ये प्रेत आत्माएं होती है, ये किसी की सगी नहीं होती है, ये किसी के वश में होना नहीं चाहती हैं, इसलिए आपके साथ में कुछ भी कर सकती हैं। वो ऐसा एक निर्जन स्थान, वहाँ जाइएगा, वहाँ अपने कपड़े वगैरह उतारने हैं, इसमें पूरा नग्न अवस्था में आपको ये साधना करनी है। जल्दी सिद्धि करनी है तो करना पड़ेगा, अगर जल्दी सिद्धि नहीं करनी है तो आप अपने हिसाब से फिर जाप करते रहिएगा, कुछ अनुभव हो जाएंगे, फिर आप वैसे के वैसे थे वैसे के वैसे। एक सिद्धि का स्वरूप बताता हूँ मैं आपको, क्योंकि अघोरी लोग जो सिद्धि का स्वरूप करते हैं वो अघोरियों की साधना नग्न स्वरूप में ही होती है ज़्यादातर, तभी उनके पास में ये जो काली शक्तियाँ होती है वो पल भर में कुछ भी करते हैं, ऐसे उनके पास में शक्तियाँ होती हैं। और उनकी जो विशेष शक्तियाँ होती है वो प्रेत से संबंधित ही होती हैं, इसलिए आपको ये मंत्र भी बता रहे हैं। बस इस मंत्र का आपको इन्हीं के साथ में वहाँ पर आपको प्रयोग करना है और हवन करना है। जब भी प्रेत की आगमन होता है, प्रेत आगमन करेगा तो आपको अपने अनुसार अपनी शक्ति के प्रबल की शक्ति होती है ना, खुद की प्रबल शक्ति होती है, उसके अनुसार उसको कंट्रोल करना है, उसको वश में रखना है। अब उसको कैसे रखते हैं वो जो साधक अपने स्तर पर करेगा उसको पता होना चाहिए, क्योंकि बिना पते तो वो साधना कर भी नहीं सकता ना, थोड़ा बहुत उसको पता होना चाहिए कि साधना कैसे करनी है, सुरक्षा घेरा क्या होना चाहिए। ऐसे नहीं कि आप हर कोई मंत्र उठा के आपने सुरक्षा घेरा लगा दिया और आपने पहले वो कभी जप भी नहीं किया था, उसके बारे में कोई ध्यान नहीं था, तो फिर आपको वो सुरक्षा, वो शक्तियाँ कैसे सुरक्षा देगी। और दूसरी जिसका आप साधना कर रहे हो वो आते ही आपको सीधा उठा के फेंक देगी या आपको मार देगी, तो फिर इसमें नुकसान ही नुकसान है।
मंत्र अब आप सुन लीजिएगा। ओम साल सलिता सोसल बाई कान पड़ता धाई आई ओम लम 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 ठ ठ ठ। ये मंत्र है, आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। इस मंत्र का आपको प्रयोग करना है और इस मंत्र से ही आपको हवन करना है। ध्यान रखिएगा, हवन की सामग्री काले तिल काले उदड़ होनी चाहिए। आप लकड़ी लेते हैं उसमें थोड़ी बहुत भी आम की लकड़ी होनी चाहिए और हो सके तो गूगल और लोबान का धूप भी जलाइएगा, बेहतर रहेगा। नहीं तो इनका तो आपको केवल हवन करना ही है। और दिए के लिए तो अब ऐसी जगह होती है कि वहाँ पे हो सकता है दिया नहीं भी जले, अगर जलता है तो आप तिलन का या सरसों का जलाइएगा, बेहतर रहेगा, सरसों का जलाइएगा। और नहीं जलाते हैं तो आप इनका हवन कीजिएगा और इन साधना कीजिएगा। मंत्र है, आपको पूर्ण रूप से इस मंत्र को बिल्कुल ही कंठस्थ करना, याद करना, एक भी शब्द हर माला में कहीं भी चूकना नहीं चाहिए। हो सकता है आपका एक मंत्र चूकने से एक माला खारिज हो जाए। इसमें मालाओं की कोई गिनती नहीं है। आप 2.5-3 घंटे करेंगे तो आगमन हो जाएगा। हो सकता है 15 मिनट में भी हो जाए, कोई आसपास में जल्दी होगा तो वो 5 मिनट में भी आ जाएगा, 1 मिनट में भी आ जाएगा। लेकिन अगर आप कठोर तपस्या करते, कोई भी शक्तियाँ होती है वो भी परखती हैं, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। आप अगर आपके इष्ट प्रबल है, बहुत ज़्यादा विकराल है आपके इष्ट है, जो आपकी मजबूत सुरक्षा है, तो आप 1 घंटे तक भी वो प्रेत आपकी तरफ नहीं आएगा, क्योंकि वो उनसे डरेगा। और फिर आप लंबे समय तक वो करेंगे तब जाके वो आपकी तरफ आएगा, और आएगा तो आपसे सीधा ही सवाल जवाब करेगा। इसमें किसी प्रकार का आपके साथ में कुछ भी नहीं करेगा, क्योंकि आपकी इष्ट की जो प्रबल शक्ति है वो मजबूत है। अगर आप नॉर्मल हैं तो वो आपको मार सकती है, उठा के फेंक सकती है, इस बात का ध्यान रखना है। तो आप pretsiddhi कीजिएगा। इससे मैंने पहले ही बता दिया कि इससे मारण, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण सारी ही क्रियाएं होती हैं। ये किसी को भी अगर हानि पहुंचाना चाहते हैं, किसी दुश्मन को मारना चाहते हैं, किसी को रास्ते के कांटे को हटाना चाहते हैं, सब कुछ करता है pretsiddhi. तभी तो अघोरी इतने पावरफुल लोग बिंदास घूमते हैं। उनके घूमने का कारण क्या है? क्योंकि उनके पास में प्रेत सिद्धियां हैं, प्रेत शक्तियां हैं और उनकी शरीर पर, उनकी खोपड़ियों पर वास करती हैं। और जब भी वो सोते सोते भी सोचता है कि यार उसके तो कुछ करना पड़ेगा, तब वो सोचते ही अगले के कुछ हो जाता है, जो भी इनके साथ में कोई घटना घटित करता है। तो ये इनके होने का कारण यही है कि उनके साथ में प्रेत सिद्धि होती है, बेताल सिद्धि होती है, जिन जिन्नात होते हैं, और ये सोचते ही कार्य हो जाते हैं। ये होती है इन शक्तियों का पावर, ये होता है इन शक्तियों का लाभ। तो आप कीजिएगा। आपको वीडियो अच्छा लगा है लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए इस चैनल को। भगवान भोलेनाथ के नाम पर हर हर महादेव, जय श्री महाकाल।